नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में गूगल पिक्सल 6 प्रो 5G वर्सस आपल आइफोन 14 प्लस का फुल डेप्ट कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो पिक्सल 6 प्रो 5G में 6.45 इंच जबकि आइफोन 14 प्लस में 6.33 इंच की लेंध मिलती है जोकि पिक्सल 6 प्रो 5G से कम है Width की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में 2.98 इंच जब की iPhone 14 Plus में 3.07 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो Pixel 6 Pro 5G में 0.35 इंच जब की iPhone 14 Plus में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं Weight की तो Pixel 6 Pro 5G में 210 ग्राम्स जब की iPhone 14 Plus में 203 ग्राम्स का Weight देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में जबकि iPhone 14 Plus में OLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 19.5 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.7 इंचेस मिलती है डिस्प्ले रेशियो पिक्सल 6 Pro 5G में 1440 x 3120 और iPhone 14 Plus में 1284 x 2778 मिलता है स्क्रीन तो बोडी रेशियो पिक्सल 6 Pro 5G में 88.5 प्रतिशत जबकि iPhone 14 Plus में 87.5 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो पिक्सल 6 Pro 5G में 513 प्रतिश जबकि iPhone 14 Plus में 457 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो पिक्सल 6 Pro 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में टेली फोटो कैमरा देखने को मिलता है और आइफोन 14 प्लस की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो पिक्सल 6 Pro 5G में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है और आइफोन 14 प्लस की बात करें तो उसमें 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Pixel 6 Pro 5G में Mali G78 MP20 जबकि iPhone 14 Plus में Apple GPU 5-core graphics मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Pixel 6 Pro 5G में Google Tensor और iPhone 14 Plus में Apple Bionic मिलता है बात करें RAM की तो, Pixel 6 Pro 5G में 12 GB की RAM मिलती है जबकि iPhone 14 Plus में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB, 6 GB, 6 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Pixel 6 Pro 5G में 128 GB की storage मिलती है जबकि iPhone 14 Plus में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB, 256 GB, 512 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system की बात करें तो, Pixel 6 Pro 5G में Android V12 जबकि iPhone 14 Plus में iOS V16 देखने को मिलती है बाटरी, Pixel 6 Pro 5G में 5003 mAh जबकि iPhone 14 Plus में 43,254 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो, Pixel 6 Pro 5G में 3 colors जबकि iPhone 14 Plus में 4 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो, Pixel 6 Pro 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 12 GB RAM 128 GB Storage के साथ 99,860 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें iPhone 14 Plus की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते है जो की 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 89,900 रूपीज 6 GB RAM 256 GB Storage के साथ 99,900 रूपीज 6 GB RAM 512 GB Storage के साथ 1,990 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Google Pixel 6 Pro 5G में 8 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Apple iPhone 14 Plus की तो उसमें 5 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में Pixel 6 Pro 5G आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y72 5G है, दुसरा Samsung Galaxy S21 FE 5G है, तीसरा Google Pixel 6 5G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 11T 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना